सनातन संस्कृति, आस्था व भक्ति का अलौकिक संगम है देवभूमि उत्तराखंड। कदम कदम पर दिव्य एवं अलौकिक शक्तियों के देवालय और सिद्धाश्रमों से सजी इस देवभूमि उत्तराखंड में तीर्थ स्थलों की एक लंबी श्रृंखला भी है। देश और दुनिया के तमाम क्षेत्रों से यहाँ दर्शन करने के लिए पधारने वाले आगंतुकों के लिए उत्तराखंड की यह पावन धरती उनके हृदय को निर्मलता एवं दिव्यता प्रदान करती है। देवभूमि के ऐसे ही तमाम अद्भुत दर्शनीय स्थलों में से एक आस्था व पावनता का दिव्य स्थल भक्ति व मुक्ति प्रदान करने वाली माँ चंद्रबदनी शक्तिपीठ का महत्व भी सबसे निराला है। नमस्कार, मैं अजय चौहान, लाइव Knowledge में आप सभी का स्वागत है। अगर आप मेरे इस चैनल पर नए आए तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करने के बाद पास ही में बने बेल आइकन को भी दबाना ना भूलें, क्योंकि मैं देश, धर्म, अध्यात्म, इतिहास और धार्मिक यात्राओं के अलग-अलग विषयों पर इसी प्रकार की जानकारियाँ लाता रहता हूँ। तो देवभूमि उत्तराखंड के देवप्रयाग में गंगा नदी के पूर्वी भाग और चंद्रकूट पर्वत की लगभग 7500 फीट ऊंचाई वाली चोटी पर स्थित इस शक्तिपीठ स्थल को देवी चंद्रबदनी शक्तिपीठ मंदिर के नाम से पुकारा जाता है। काफल, बुरांस और देवदार जैसे वृक्षों से घिरे हुए होने के कारण यह शक्ति स्थल बहुत ही मनमोहक दृश्य प्रस्तुत करता है। इसके अलावा चंद्रकूट पर्वत की चोटी से हिमालय पर्वत सहित अन्य कई प्रसिद्ध धार्मिक स्थलों की चोटियों के भी दर्शन हो जाते हैं। मंदिर के पूरी तरह से प्राकृतिक छटा के बीच मौजूद होने के कारण भी मैदानी क्षेत्रों से आने वाले भक्तों के लिए यहाँ की स्वास्थ्यवर्धक जलवायु का अपना अलग आनंद और अनुभव होता है। मंदिर के आसपास के घने जंगल में पशु पक्षियों की उपस्थिति और नियमित होने वाली आरती मंत्रोच्चारणों से यहाँ के वातावरण में दिव्यता का आभास होता है। और क्योंकि यह अनादिकाल में स्थापित एक दिव्य शक्तिपीठ मंदिर है, इसलिए यहाँ पूजा पाठ भी अनादिकाल से ही होती आ रही है। इसी कारण इससे जुड़े तमाम प्रकार के रहस्य और पौराणिक तथ्य तथा साक्ष्य भी हमें देखने और सुनने और पढ़ने को मिलते हैं। मंदिर से जुड़ी तमाम तरह की किंवदंतियों और ऐतिहासिक प्रमाण आज भी मौजूद है। उन्हीं किंवदंतियों और तथ्यों के आधार पर कहा जाता है कि माता चंद्रबदनी शक्तिपीठ के इस मंदिर में पहले कभी नरबलि की प्रथा भी प्रचलित हुआ करती थी। उसके बाद उस नरबलि को पशु बलि में बदल दिया गया और अब वह प्रथा भी पूरी तरह से एक सात्विक विधि विधान में बदलकर फलों और फूलों तक रह गई है। जहां तक एक और अधिकतर श्रद्धालु और स्थानीय निवासी इस पीठ को शक्तिपीठ मानते हैं, वहीं कुछ विद्वानों का मत है कि यह शक्तिपीठ नहीं बल्कि एक सिद्धपीठ स्थल है।
मंदिर के गर्भगृह में मौजूद दिव्य और चमत्कारी श्रीयंत्र इस मंदिर में कब, कैसे और कहां से आया और किसके द्वारा लाया गया, इस बारे में कोई खास साक्ष्य और उल्लेख मौजूद नहीं है। लेकिन कहा जाता है कि आदि गुरु शंकराचार्य ने इस चमत्कारी श्रीयंत्र से प्रभावित होकर ही चंद्रकूट पर्वत पर चंद्रबदनी मंदिर की स्थापना की थी, इसलिए यह शक्तिपीठ नहीं बल्कि सिद्धपीठ है। जबकि इसी दिव्य श्री यंत्र के कारण यह सिद्धपीठ की बजाय शक्तिपीठों में माना जाता है। जबकि पौराणिक साक्ष्यों को आधार माने तो देवी भागवत पुराण, स्कंद पुराण और महाभारत जैसे पवित्र ग्रंथों में भी इस पीठ का वर्णन मिलता है। पौराणिक साक्ष्यों के आधार पर कहा जाता है कि भगवान विष्णु के चक्र से कटकर माता सती का धड़ यानी बदन का प्रमुख भाग इसी पर्वत की चोटी पर गिरा था, इसलिए इस स्थान का नाम चंद्रबदनी शक्तिपीठ पड़ गया और इस पर्वत का नाम भी चंद्रकूट पर्वत हो गया। पद्म पुराण के केदारखंड में भी माता चंद्रबदनी शक्तिपीठ का वर्णन विस्तार से मिलता है। स्थानीय लोगों का कहना है कि महाभारत काल के गुरु द्रोण पुत्र अश्वत्थामा को लोगों ने कई बार यहाँ माता के मंदिर के आसपास देखा है। उत्तराखंड के राज्य के देवप्रयाग जिले में स्थित चंद्रकूट पर्वत की चोटी पर स्थित इस चंद्रबदनी शक्तिपीठ मंदिर के गर्भगृह में माता की कोई विशेष आकृति या मूर्ति नहीं है, बल्कि यहाँ माता के प्रतीक के रूप में एक श्री यंत्र स्थापित है। मंदिर के पुजारी बताते हैं कि गर्भगृह में मौजूद माता का यह श्री यंत्र हमेशा कपड़े से ढका रहता है। इस श्री यंत्र में इतना तेज है कि नंगी आंखों से इसके दर्शन करना भी किसी भी मानव के लिए संभव नहीं है। इसलिए पूजन और दूध से स्नान आदि के समय पुजारी द्वारा अपनी आंखों पर पट्टी बांधकर या आंखें बंद करके या फिर नजरें झुकाकर ही श्री यंत्र पर कपड़ा डाला जाता है और पूजा की जाती है। कहा जाता है कि एक बार किसी पुजारी ने अज्ञानतावश खुली आंखों से माता चंद्रबदनी के इस श्रीयंत्र पर कपड़ा डालने की कोशिश की थी, जिसके बाद वह पुजारी अंधा हो गया था। और कहा जाता है कि इस श्रीयंत्र के साक्षात दर्शन आदि गुरु शंकराचार्य के बाद से अब तक कोई भी नहीं कर पाया है। बताया यह भी जाता है कि यह श्रीयंत्र एक काले पत्थर पर अंकित है। इस श्रीयंत्र के ऊपर चांदी का एक बड़े आकार वाला छत्र ढका रहता है। इसके अलावा इस श्रीयंत्र के पूजन में प्रयोग किए जाने वाले शंख का पवित्र जल पीने का बड़ा महत्व बताया जाता है। स्थानीय परंपरा के अनुसार मंदिर में पूजा पाठ या पुजारी की जिम्मेदारी केवल जनपद टिहरी गढ़वाल के पुजार गांव से जुड़े भट्ट परिवार के लोग ही करते आ रहे हैं। किंवदंतियों और मान्यता के अनुसार मंदिर के आसपास ही में एक ऐसा कुंड भी है जो अदृश्य है। उस अदृश्य कुंड के बारे में कहा जाता है कि जो भक्त एवं साधु सन्यासी यहाँ सच्चे मन से माता की भक्ति और तपस्या करते हैं, उन्हीं को उस कुंड के दर्शन हो पाते हैं। कहा जाता है कि माता चंद्रबदनी मंदिर के गर्भगृह से निकलकर उस अदृश्य कुंड में नियमित स्नान करने जाया करती है।
ऋषि स्कंद ने स्कंद पुराण में इस सिद्ध पीठ की महिमा का वर्णन करते हुए देवताओं को बताया है कि यह स्थान समस्त सिद्धियों का प्रदाता है, इसलिए इस शक्तिपीठ स्थल के दर्शन करने मात्र से जन्म जन्मांतर के पाप नष्ट हो जाते हैं। ऋषि स्कंद के अनुसार जो भक्त यहाँ तीन दिनों तक फलाहार करके निवास करते हुए देवी का जाप करता है, उन्हें उत्तम प्रकार की सिद्धियां प्राप्त होती हैं। नियमित रूप से यहाँ आने और दर्शन तथा भक्ति करने वाले श्रद्धालुओं का कहना है कि माता चंद्रबदनी अपने भक्तों को कभी खाली हाथ नहीं जाने देती और यहाँ जो दान दिया जाता है माता उसका फल करोड़ों की संख्या में लौटा कर देती है। आम श्रद्धालुओं के लिए माता चंद्रबदनी शक्तिपीठ मंदिर खुलने का समय प्रतिदिन प्रातः छः बजे से शाम को सात बजे तक का होता है। मंदिर के कपाट वर्ष भर खुले रहते हैं, जिसके कारण देश और दुनिया के दूर दराज के क्षेत्रों से आने वाले तमाम श्रद्धालुओं को भी यहाँ माता के दर्शन आसानी से हो जाते हैं। अगर आप भी यहाँ दर्शन के लिए जाना चाहते हैं तो यहाँ ध्यान रखें कि यहाँ जाने के लिए सबसे अच्छा समय अप्रैल से अक्टूबर तक का होता है। लेकिन यह भी ध्यान रखें कि अगर आप यहाँ बारिश के मौसम में आना जाना करते हैं तो पहाड़ी रास्तों के धंसने से परेशानी हो सकती है। सर्दी के मौसम में भी मैदानी इलाकों से यहाँ आने वाले श्रद्धालुओं के लिए थोड़ी मुश्किल होती है, क्योंकि सर्दी के मौसम में भारी बर्फबारी के कारण यहाँ का तापमान बहुत अधिक नीचे चला जाता है। इन सबसे अलग यहाँ चैत्र और शरद नवरात्र के अवसर पर हजारों की संख्या में भीड़ उमड़ती है। ऐसे में आपको यहाँ अत्यधिक भीड़ का सामना भी करना पड़ सकता है। मंदिर क्षेत्र में भोजन एवं ठहरने की व्यवस्था बहुत बड़े स्तर पर तो नहीं है, लेकिन यहाँ मंदिर के आसपास ही में यात्रियों के लिए निजी विश्राम गृह और भोजनालयों की स्थानीय स्तर पर अच्छी व्यवस्था देखी जा सकती है। सिद्धपीठ चंद्रबदनी जनपद टिहरी के हिंडोला खाल विकासखंड में समुद्र तल से 8000 फीट की ऊंचाई पर चंद्रकूट पर्वत पर स्थित है। माता चंद्रबदनी मंदिर का निकटतम रेलवे स्टेशन ऋषिकेश है और निकटतम हवाई अड्डा देहरादून में है। इसके बाद तो मंदिर तक पहुंचने का एकमात्र रास्ता सड़क मार्ग ही होता है। उत्तराखंड के श्रीनगर शहर से लगभग 55 किलोमीटर और रुद्रप्रयाग शहर से लगभग 85 किलोमीटर दूर स्थित है, जबकि देवप्रयाग से इस मंदिर की दूरी लगभग 35 किलोमीटर है। और अगर आप ऋषिकेश से यहाँ जाते हैं तो यही दूरी देवप्रयाग से होते हुए करीब 110 किलोमीटर है। पुरानी टिहरी से यहाँ की दूरी करीब 45 किलोमीटर है। तो अगर यह जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी हो तो कृपया कमेंट बॉक्स में अपने विचार हमें जरूर बताएं और जाने से पहले वीडियो को लाइक और शेयर भी करते जाएं। और अगर आप इस चैनल पर नए आए तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करने के बाद पास ही में बने बेल आइकन को भी दबाना ना भूलें। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।